नए साल के दिन कुछ ऐसी चीजें जिनको खाना शुभ माना जाता है। दोस्तों, ये सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि विश्व के अलग-अलग देशों में खाया जाता है और अलग-अलग मान्यताएं हैं कि इस दिन अगर ये चीजें खाते हैं तो घर में धन दौलत की बरसात होती है। तो चलिए बताते हैं एक-एक करके किस देश में कौन सा चीज खाना शुभ माना जाता है और घर में धन आने का सूचक माना जाता है। सबसे पहले दोस्तों आपको बताते हैं जर्मनी के बारे में। दोस्तों, जर्मन कल्चर में पिग को खुशहाली व धन दौलत का प्रतीक चिन्ह मानते हैं। साथ ही वहां के लोग नए साल पर सुअर का मीट खाना पसंद करते हैं, जिसे हैम, पोर्क, सॉसेज, बेकन के रूप में पुकारते हैं। विश्व में सबसे ज्यादा मांसाहारी लोग निवास करते हैं। कई तरह के लोग मांस को केवल स्वाद के लिए खाते हैं। कई लोग अपने शरीर की ताकत बढ़ाने के लिए मांस खाते हैं। मान्यता है कि नए साल पर सुअर का सेवन यह सुनिश्चित करता है कि नए साल आपके लिए भाग्यशाली होने वाला है। दोस्तों, चलिए स्पेन और पुर्तगाल में किस तरह से मनाया जाता है नया साल, यहाँ पर क्या खाया जाता है आपको बताते हैं। स्पेनिश और पुर्तगाली मान्यताओं के अनुसार नए साल के आगमन से पहले आधी रात के समय 12 अंगूर खाना शुभ माना गया है। दोस्तों, वहां पर लोग मानते हैं कि 12 अंगूर अगर खाते हैं तो ये शुभ होता है। ये लोग अंगूर खाते हुए विष मांगते हैं। स्पेन में इस ट्रेडिशन की शुरुआत अठारह सौ पंचानवे में हुई। वहां होने वाली अंगूरों की ज्यादा पैदावार की वजह से लोगों को लगा कि इसे खाकर यह अंगूरों की खपत बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, नए साल पर ग्रीक में क्या खाया जाता है, चलिए बताते हैं। नए साल पर ग्रीक में फर्श पर एक अनार तोड़कर उसके बीज को गिनने की परंपरा है। ये बीज उनके लिए भाग्य का प्रतीक है और उनका मानना है कि जितना अधिक बीज स्मोक्ड फल है उतना ही नया साल भाग्य लाएगा। एक और जिसे नए साल की पूर्व संध्या पर खाया जाना शुभ माना जाता है वह है अमीर और सुस्वाद अंजीर, जो प्रजनन के लिए भी एक बहुत बढ़िया प्रतीक है। दोस्तों, नए साल के दिन दक्षिण अमेरिका में क्या खाना शुभ माना जाता है, चलिए आपको बताते हैं। दक्षिण अमेरिका में मटर और चावल से बने पकवान को भाग्यशाली माना जाता है क्योंकि मटर से अधिक पैसा मिलता है। दोस्तों, डिश को हॉफिन जान या कैरोलिना मटर और चावल कहा जाता है। दोस्तों, वहीं अगर अपनी भारत की बात की जाए तो यहाँ पर दोस्तों क्या खाया जाता है, चलिए आपको बताते हैं। हिंदू नव वर्ष के उत्सव के दौरान दाल दक्षिण भारतीय नव वर्ष की परंपराओं का एक हिस्सा है और आमतौर पर चावल के साथ खाया जाता है, जो आमतौर पर बसंत ऋतु में आता है। यह ध्यान रखना दिलचस्प है कि दाल को उन्नति का प्रतीक माना गया है और इटली और ब्राजील में दाल को पैसे की तरह भाग्यशाली वहां के लोग मानते हैं और साल के अंतिम दिन इसका सेवन जरूर किया जाता है। तो दोस्तों, भारत में हिंदू नव वर्ष पर दाल का सेवन जरूर किया जाता है।
दोस्तों, एक सिक्के के साथ का केक ये खाते हैं ग्रीक वासी। दोस्तों, चलिए बताते हैं आखिर इसका महत्व क्या है। ग्रीक वासी ब्रेड या केक बनाने के आटे में एक सिक्का रख देते हैं, फिर इसे बेक कर लिया जाता है। बेक करने के बाद ब्रेड के सिक्के वाला हिस्सा जिसे मिलता है वह लकी माना जाता है। यह परंपरा संत बेसिल के सम्मान में मनाई जाती है। संत बेसिल ने सबसे पहले सिक्के को बेक करने की शुरुआत की थी। दोस्तों, आप लोगों को यह जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।